डिस्कस करूंगा ना, वो मैं करूंगा 10 से 12 दिन में कैसे financial management को आप अच्छे तरीके से कवर कर सकते हो। सर 10 से 12 दिन में financial management कवर करने के लिए जो बच्चा आज भी ज्वाइन होता है ना वो भी कर सकता है इस स्ट्रेटेजी से, और जो बच्चा स्टार्टिंग से पढ़ रहा है वो भी कर सकता है। फर्क ये रहेगा, जो बच्चा अभी ज्वाइन होता है उसको कम से कम डेली के 2 से 2.5 घंटे पढ़ने होंगे, और ज़्यादा भी हो सकता है 3 घंटे मान के चलो। और जो बच्चे स्टार्टिंग से कर रहे हैं ना, वो डेली का अगर 1 घंटा भी देखे किसी चैप्टर को, और जो स्टार्टिंग से कर रहे हैं आप ध्यान देना, 1 घंटे आप बैठते हो एक चैप्टर को लेके, बहुत जल्दी खत्म हो जाता है। मैं सिंपल सी बात करूं, वर्किंग कैपिटल कितना टाइम लगाओगे वर्किंग कैपिटल के चैप्टर में? आधे घंटे से 45 मिनट में बस आपको फॉर्मेट देखना है, फॉर्मूला देखना है। सेम मैं बात करूं लीवरेज, तो उसके अंदर बस आपको डिग्री ऑफ ऑपरेटिंग लीवरेज और कुछ आपका इंक्रीज और डिक्रीज वाले पॉइंट्स को देखना है, चैप्टर फिनिश हो जाता है। सेम मैं बात करूं ऑपरेटिंग साइकिल, आप फॉर्मूला देखे हुए, तो जो बच्चे स्टार्टिंग से पढ़ रहे हैं वो तो रेगुलर अगर 1 घंटा भी पढ़ते हैं तो 1 घंटे में 2 चैप्टर भी फिनिश कर सकते हैं। लेकिन जो बच्चे अभी स्टार्ट ही किया है उनको तो 2 से 3 घंटे पूरी वीडियो देखना पड़ेगा। और वीडियो के अंदर भी मैंने वीडियो के अंदर भी मैंने क्या करा है, स्टार मार्क्स कर दिया है। स्टार का मतलब है कि इस वाले वीडियो के अंदर, क्योंकि सारे बच्चे हैं, क्लासेस कभी ना कभी देखेंगे, जो डाउट सेशन होता है ना क्लास का, वो किसी कुछ बच्चों के लिए रेलेवेंट होता है, कुछ बच्चों के लिए इररेलेवेंट होता है। अब डाउट क्वेश्चन में क्या है, 10-10 क्वेश्चन डाउट कर रहा हूं, कोई कुछ पूछ रहा है, कोई कुछ पूछ रहा है, तो ऐसी वीडियो पे मैंने स्टार लगाया ही नहीं है, जिससे कि आपका टाइम बचे। क्योंकि डाउट क्लास के अंदर मैं क्लास तो अपलोड कर रहा हूं क्योंकि बच्चा देख रहा है, डाउट क्लास के अंदर बोर्ड पे सॉल्यूशन एक ही होगा, लेकिन शायद वो 1 घंटे का वीडियो हो, क्योंकि इसमें पूछता हूं मैं 9 में डाउट है तो बताइए, कोई बोलता है सर ये पॉइंट समझ में नहीं आया तो वो एक्सप्लेन कर रहा हूँ, कोई बोलता है ये पॉइंट समझ में नहीं आया, तो मैं रिकमेंडेड करूंगा कि बच्चा वो वीडियो ना देखे, इंस्टेड के सेल्फ कर ले। वो सेल्फ करने के बाद फिर उसको कोई दिक्कत नहीं होगी उसमें, ठीक है ना। तो स्टार लगा दिया वीडियो पे, जो आपको करना है, जिस वीडियो पे स्टार है, किस वीडियो पे मैंने स्टार लगाया है, एक जिसके अंदर कॉन्सेप्ट कराया गया वो तो छोड़ ही नहीं सकते, चाहे रिवीजन कर रहे हो चाहे कुछ भी कर रहे हो। दूसरा उन वीडियो के ऊपर जिसके अंदर उस कॉन्सेप्ट से रिलेटेड क्वेश्चन कराए हैं, ताकि आपका पक्का हो जाए। तो कौन सा चैप्टर कहां से कितने नंबर का प्रोबेबिलिटी किसमें से ज्यादा होता है, वो सारी बातें करेंगे आज हम इस वीडियो में। तो देखिए आपका financial management है, और मैं स्टार्टिंग से बताऊंगा फिर हम थ्योरी पे आ जाएंगे, ठीक है ना। स्टार्टिंग से बताएंगे और उसके अकॉर्डिंगली प्लान करके चलना। आप कम टाइम बचाए, देखो बहुत कम टाइम मैं मान के चलूंगा इसके लिए, क्योंकि फर्स्ट एग्जाम है और उसी के हिसाब से लेके चलने हैं।
अब देखो काफी सारे बच्चों को एक दिक्कत रहती है, थोड़ी लंबी वीडियो जरूर होगी लेकिन हाँ देखो फायदा तो मिलेगा ना कि आपको एक स्ट्रेटेजी प्लान पता चल जाएगा। देखो आपकी किताब, आपके सिलेबस, आपके यूनिट को पांच पार्ट में बांट दिया गया है सर। यूनिट नंबर वन पांच पार्ट में बांटा गया है यूनिट नंबर वन। और बेसिकली मैं मैं यहां पे यूनिट वाइज नहीं चलूंगा आज, मैं जिस हिसाब से पढ़ा रहा हूं ना, मैंने शायद जब भी पढ़ाया है जहां तक मुझे याद है मैंने कभी भी नहीं बोला ये यूनिट नंबर पांच का चैप्टर है, ये यूनिट चार, मैंने बोला ये चैप्टर है, आज ये चैप्टर नया स्टार्ट करते हैं, तो उसी के अकॉर्डिंगली। और जो मैं यहाँ चैप्टर लिखूंगा भी ना, जिस हिसाब से आपको वो चैप्टर करना चाहिए उसी सीक्वेंस में मैं लिखने वाला हूं। सबसे पहले बच्चों को करना चाहिए लीवरेज। सर लीवरेज चैप्टर में ना देखो लास्ट टाइम है, ध्यान दीजिए बोर्ड पे ध्यान दीजिए फटाफट। लीवरेज चैप्टर के अंदर बच्चे प्रैक्टिस कर रहे हैं तो मैंने शायद 35 से 40 क्वेश्चन डाले हुए हैं लीवरेज में, 36 37 जो भी है, उसमें कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चन भी है, अलग भी क्वेश्चन है, तो उस बच्चे देख देख के बार बार परेशान हो जाते हैं कि सर ये नहीं हो रहा तो ये टॉपिक है। मैं बड़ा सीधा सा बात कहूंगा, चैप्टर का प्रैक्टिस जो करना है, क्योंकि मैं 10 दिन के हिसाब से लेके चल रहा हूं तो 10 दिन के हिसाब से ही प्रैक्टिस बताऊंगा, ऐसा तो नहीं बोलूंगा 10 दिन में भैया ये पूरा पूरा कर लो, तो नहीं होगा वो। कॉन्सेप्ट आपको देखना है लीवरेज के अंदर, और लीवरेज में आपका operating leverage, financing leverage, combined leverage, एक होता है इंक्रीज और डिक्रीज वाला, बस एग्जामिनर यही पूछता है। तो आपने कॉन्सेप्ट देखना है, जिस वीडियो पे स्टार मार्क लगा है वो देखना है, टेन ईयर उठाना है, टेन ईयर में से प्रैक्टिकल वाले फटाफट कर लेना, और लीवरेज चैप्टर के क्वेश्चन, एक क्वेश्चन को करने में आपको दो से तीन मिनट लगना है, पांच से सात मिनट लगना है, इस टाइप का क्वेश्चन है, पांच से जल्दी जल्दी करना है। अब उसके अंदर फॉर्मेट क्या, फटाफट फॉर्मेट और कैलकुलेटर है। पहली चीज फोन को इस्तेमाल मत करो, कैलकुलेटर का इस्तेमाल करो तो बेटर है। क्यों सर कैलकुलेट को इस्तेमाल करने से बेटर है? क्योंकि एग्जाम में यही स्पीड आपका काम आएगा, और जो कैलकुलेटर आप घर पे यूज कर रहे हो वही एग्जाम में भी करना, ताकि आपका फिंगर उस पर सेट हो। अगर आपने जैसे मोबाइल फोन चेंज कर देते हो ना, तो आप देखते हो आपको हफ्ते भर तो दिक्कत होती है। क्या दिक्कत होती है? उसके बटन इधर है, यह है, या कोई फीचर्स उसके अंदर अलग है। सेम कैलकुलेटर जो यूज कर रहे हैं, ऐसा नहीं कि प्रैक्टिस आपने घर के लिए अलग किया और एग्जाम में जाएंगे नए वाला कैलकुलेटर लेके, और पता चल रहा है एग्जाम में परसेंटेज कहीं और है, तो हर कैलकुलेटर का अपना अलग है। ये सारी छोटी छोटी बातें हैं लेकिन मायने रखती है। नंबर वन पे लीवरेज करना है। सबसे पहले क्या करना है सर लीवरेज में? कॉन्सेप्ट करना है।
जो स्टार मार्क लगाए, कॉन्सेप्ट के बाद जो स्टार मार्क लगाए मैंने वो क्वेश्चन करने हैं आपने। क्वेश्चन के बाद अब आप सेल्फ, क्योंकि सर आप ना, आप ध्यान रखिएगा, आप कभी भी एग्जाम में स्कोर नहीं कर पाएंगे जब तक आप क्वेश्चन को सेल्फ नहीं कर लेते। जब आप वीडियो देखते हैं ना, या जब मैं पढ़ा रहा होता हूं, सब कुछ लगता है हाँ ये तो बड़ा आसान है, बड़ा आसान है, लेकिन जब हम सेल्फ करते हैं ना तो पता लगता है कि यार फॉर्मेट क्या है, फॉर्मेट ही याद नहीं है, फॉर्मेट पे ध्यान ही नहीं दिया, इसके बाद क्या चीजें है, तो वो सारी चीजें आपको जब तक सेल्फ नहीं करोगे, तो सेल्फ में क्या करना है आपने, सेल्फ में करना है आपका सबसे पहले सेल्फ के अंदर प्रैक्टिस वाले जो टेन ईयर के अंदर क्वेश्चन है वो कर लेने फटाफट। उसके बाद टेन ईयर के पीछे पेपर हैं, उस पेपर के भी करने हैं आपने क्वेश्चन। अब पेपर की बात करें तो पेपर है चार पांच साल के, बट उसके अंदर से मैक्सिमम क्वेश्चन आप पहले ऑलरेडी कर चुके होगे, रेफरेंसिंग डला होगा कि पेज नंबर इस पे देखें, तो इसका मतलब आपने कर लिया है, और जिस पे पेज नंबर नहीं डला हुआ वो आपके लिए न्यू है, वो आपने करने हैं। सर एग्जाम में कुछ भी हो जाए, ये चैप्टर अभी तक जितना मैं देखता रहा हूं, देखो मैं जो चीजें बताऊंगा, प्रोबेबिलिटी छह नंबर का क्वेश्चन पूछा ही गया है, छह से दस नंबर का। सर इस चैप्टर को करने में कितना दिन लेना चाहिए हमें? इस चैप्टर को करने के लिए एक से मैक्सिमम दो दिन, जो आलसी है वो दो दिन, और जो सही में चाहते हैं भाई चैप्टर कर ले तो एक दिन में खत्म हो जाएगा ये चैप्टर। जो बच्चा स्टार्टिंग से करेगा वो भी एक दिन में खत्म कर सकता है, कुछ नहीं है सर, कंट्रीब्यूशन फॉर्मेट वगैरह देखना है वो देख लोगे। जैसे ही लीवरेज खत्म होता है, मैंने हालांकि ईबीआईटी कराया है, लेकिन मैं बोलूंगा कॉस्ट ऑफ कैपिटल करिए। मैं सबसे पहले प्रायोरिटी बेसिस पे उन कैपिटल को मैं रख रहा हूं, उस चैप्टर को मैं रख रहा हूं जो कि आपका एग्जाम में आता ही आता है, इसमें एग्जामिनर के पास चॉइस नहीं है। इसके बाद मैंने करवाया ईबीआईटी, लेकिन वो एग्जाम में कई बार आता है कई बार नहीं आता, बहुत रेयर केस होता है, तो हम उसको प्रैक्टिस बाद में करेंगे। तो सर ये क्वेश्चन आएगा ही आएगा। सर कितने नंबर का सवाल आ सकता है? छह से लेके पंद्रह नंबर के बीच का सवाल ये आ सकता है आपके एग्जाम में। सर इसके अंदर कैसे प्रैक्टिस करना है? फिर अगेन कॉन्सेप्ट फॉलो जो करना है वो तो सेम करना है कॉन्सेप्ट, फिर आप कुछ क्वेश्चंस के प्रैक्टिस करने हैं, और फिर लास्ट में सेल्फ प्रैक्टिस के लिए टेन ईयर। अब सेल्फ प्रैक्टिस के अंदर ये कई बार ऐसा होता है कि ये तो वीडियो में देख लिया तो हो गया था, नहीं नहीं, आपने वीडियो में करा वो रजिस्टर में नोट आउट किया, अच्छी बात है, लेकिन आप उसको दोबारा कर लीजिए एक बार। फॉर्मूला बेस्ड चैप्टर मैं कह सकता हूं इसके अंदर ज्यादा से ज्यादा फॉर्मूला यूज होता है, बड़ा सिंपल चैप्टर है। कितने दिन लगने चाहिए सर? हमने लगाए स्टार्टिंग में नॉर्मल करते टाइम पे पांच दिन सात दिन, लेकिन अब वो तो टाइम नहीं रहा। ये भी आपका वन डे में कंप्लीट हो सकता है।
सर मैं रिवीजन जब करवाऊंगा ना, रिवीजन क्या, अब जैसे ये वाला चैप्टर खत्म हुआ तो डेली बेसिस पे रिवीजन कराऊंगा, तो रिवीजन एक दिन में पूरा चैप्टर, क्या समझाना है, एक सवाल जिसमें सब कुछ हो और सारे फॉर्मूले, बात खत्म, चैप्टर खत्म हो जाएगा। यही तो चाहिए हमें, एक सारे फॉर्मूले पता चल जाए, अप्लाई कैसे करते हैं, और एक ऐसा सवाल हो जिसमें सब कुछ अप्लाई हो जाए, बात खत्म, चैप्टर रिवाइज एक एक दिन में। तो ये एक दिन में रिवाइज हो सकता है, मैक्सिमम दो दिन लेना है आपको, मैक्सिमम दो दिन। सर क्या है इसमें, केई, केडी, केपी, उनका रेट निकालना जो बड़ा आसान है, फॉर्मूले को देखना, बस केई में थोड़ा सा समय लगता है, बाकी जो हम डब्ल्यू ए सी सी निकालते हैं वो तो बस मल्टीप्लाई करके बच्चों वाला काम है, जैसे सिग्मा एफ एक्स और वो करते थे वो वाला है। तो ये करना है सर, मान के चलिए मैं इसको अजम्पशन लेता हूँ मिनिमम मार्क्स छह नंबर का आएगा, तो ये दो चैप्टर आपके बारह नंबर के होते हैं जो कंप्लीट हो जाते हैं। सर नंबर तीन पे क्या करना है, नंबर तीन पे जो आपको चैप्टर उठाना है वो उठाना है वैल्यू ऑफ फर्म, नहीं वैल्यू ऑफ फर्म नहीं, हम तो स्कोर कर रहे हैं ना, डिविडेंड पॉलिसी। ठीक है, मैं थ्योरी भी बात करूंगा, इन चैप्टर में से प्रैक्टिकल पूछे जाएंगे, थ्योरी वाले को मैं बाद में डाल दूंगा, अभी जो थ्योरी स्टार्ट करेंगे। डिविडेंड पॉलिसी सर चैप्टर, ये एक यूनिटी है, मतलब इसमें से सर 15 मार्क्स, सर 15 मार्क्स। अब देखो मैं क्यों कह रहा हूं ऐसा सर, इस चैप्टर के अंदर आप profit after tax, profit before tax ये निकालना सीख जाते हो अच्छे से। इस चैप्टर के अंदर आप केई, केडी, केपी ये सब निकालना सीख जाते हो अच्छे से। इस चैप्टर के अंदर भी केई यूज होता है, इस चैप्टर के अंदर भी आपका आर रिटर्न इन यूज होता है, मतलब इस चैप्टर की कुछ बातें यहाँ पे सिमिलर यूज हो जाता है। Market value of shares, dividend price कैसे निकालते हैं तो वो यूज होता है। सर इस चैप्टर के बाद जब आप ये करेंगे ना तो आपको बहुत क्लियर समझ में आएगा। और इस चैप्टर को करने में आपको समय कितना लगना चाहिए, बहुत सिंपल सी बात है, अगर अभी आप करते हो इसके बाद इसको करते हो तो इसमें दो दिन लगेंगे। लेकिन सर एक तरीका और है जब इसमें एक दिन लगेगा, यानी इससे पहले मैं यहां लाइन खींच रहा हूं, अगर आप इससे पहले कर लो वैल्यू ऑफ फर्म, इससे पहले अगर आप कर लेते हो value of firm, sir value of firm कौन सा चैप्टर है, बहुत बच्चे पूछते हैं बार बार, सर ये कौन सा चैप्टर है, वैल्यू ऑफ फर्म कौन सा करा रहे हो? Sir theory of capital structure, क्योंकि काफी बच्चे क्या करते हैं बुक से मैच करते हैं या फिर जो du से सिलेबस मिला है उससे, तो उसके अंदर है थ्योरी ऑफ कैपिटल स्ट्रक्चर। इस चैप्टर को करने के बाद आप वैल्यू ऑफ फर्म निकालने में माहिर हो जाते हो, और वैल्यू ऑफ फर्म का इस्तेमाल डिविडेंड में भी हो रहा है, हो रहा है ना। वैल्यू ऑफ फर्म कैसे निकालते हैं डिविडेंड में, total number of share into में नंबर ऑफ इक्विटी शेयर। तो जो बच्चा अब वैल्यू ऑफ फर्म एग्जाम में आने की प्रोबेबिलिटी कम है, मतलब है ऐसा नहीं है, ये तो फिक्स आता है, ये भी आता है और ये भी आएगा, वैल्यू ऑफ फर्म भी आता है। ये कितने नंबर का सवाल आ सकता है? मैं 6 से 10 नंबर का वेटेज रखूंगा। सर कितना टाइम लगना है? सर इसके अंदर 2 दिन लगने हैं। इसमें कॉन्सेप्ट है, ट्रेडिशनल अप्रोच है, नेट इनकम अप्रोच है आपका, नेट ऑपरेटिंग इनकम अप्रोच है, और लास्ट है एमएम अप्रोच। 4-5 है तो 2 दिन ले रहा हूं। सर मैं प्रैक्टिस करने की बात कर रहा हूं, प्रैक्टिस कैसे करेंगे? जो मैंने कॉन्सेप्ट करवाया और सीधा 10 ईयर को उठाइए। कुछ बच्चे बुक वगैरह में उलझ गए, उसका टाइम खराब आएगा। हालांकि मैंने बुक डाला हुआ है, आपका बुक का फॉर्मेट पीडीएफ डाला हुआ है, लेकिन अगर आपने उस बुक के अंदर अगर आप उलझे कि सर बुक के भी क्वेश्चन कर लेते हैं, क्योंकि ये टाइम वो नहीं रहा, शॉर्ट टाइम है, आप सीधा कॉन्सेप्ट करिए ये। तो सर मैं टाइम देखूं, 1 दिन, 2 दिन और 2 दिन, 4 दिन और एक 5 दिन। अगर इतने चैप्टर कर लेते हैं 5 से 6 दिन मान लीजिए, 7 दिन मान लीजिए, मैं 7 दिन मान लेता हूं मैक्स टू मैक्स, आपके कितने नंबर स्कोर हो जाते हैं? 6 नंबर। और 6 के बाद, क्योंकि ये तीनों चैप्टर 15 नंबर का मिला के बनाएगा एग्जामिनर, ध्यान देना, 1 2 3, तीनों चैप्टर को मिक्स करके 15 नंबर का क्वेश्चन बनाएगा, चाहे ए पार्ट बी पार्ट चाहे कहीं भी मिले, 15 नंबर का देना ही देना है, उसके स्कोप ही नहीं है। तो सर ये तीनों चैप्टर 15 मिलाएगा, तो मान लीजिए ये 15 और 15 30, सर 5 दिन में आपके 30 नंबर स्कोर हो जाते हैं, और पास होने के लिए चाहिए 27, पास होने के लिए चाहिए आपको तो 5 दिन। जो बच्चा स्टार्टिंग से पढ़ रहा है उसके, देखो जो बच्चे स्टार्टिंग से पढ़ रहे हैं वो ना लगाना इसमें 5 दिन, वो तो 2 दिन में सारे चैप्टर खत्म कर देंगे ये जो स्टार्टिंग से पढ़ रहे हैं। जो बच्चे अभी स्टार्ट कर रहे हैं उनके लिए मैं 5 दिन बोल रहा हूं, क्योंकि इस टाइम पे आपके पास डू एंड डाई का ऑप्शन है सर, या तो आप कर लो या फेल हो जाओ, मरना नहीं है, फेल ही होना है, ठीक है, और एक साल पूरा बर्बाद होगा।
अब आगे चलते हैं सर, इसके बाद क्या करना चाहिए? डिविडेंड पॉलिसी के बाद मैंने ये भी कवर कर लिया, इसके बाद क्या करना चाहिए सर? इसके बाद जो हम पिक करेंगे वो करेंगे वर्किंग कैपिटल और operating cycle. Working capital, operating cycle, ये दोनों एक ही है चैप्टर। इसमें से प्रैक्टिकल भी पूछा जाता है, इसमें से थ्योरी भी पूछा जाता है, जो आज हम थ्योरी इसी चैप्टर का कवर करेंगे। सर कितना टाइम लेना चाहिए? जो स्टार्टिंग से पढ़ रहे हैं वो तो एक दिन इनफ है, वर्किंग कैपिटल का फॉर्मेट देखने में कितना अभी टेस्ट भी चल रहा है आपका। और जो अभी स्टार्ट कर रहे हैं वो टू डेज लें, टू डेज का मतलब छह घंटा कम से कम तो पढ़ेंगे, वो पूरा करेंगे, फिर प्रैक्टिस करेंगे उसके अकॉर्डिंग। तो सर इसमें से कितने नंबर का आएगा? इसमें से दस नंबर का सवाल आएगा दोनों चैप्टर में से। इन दोनों चैप्टर में से दस नंबर का सवाल आएगा, चाहे छह का थ्योरी दे दे या चार का थ्योरी और छह का प्रैक्टिकल या पंद्रह का भी आ सकता है, लेकिन मिनिमम दस का तो आएगा। सर आप इस दस नंबर को कवर करने के बाद आप कितना कवर कर पा रहे हो? पंद्रह पंद्रह तीस चालीस, इट मीन्स फिफ्टी परसेंट, सेवेंटी फाइव का एग्जाम आएगा आपका। इट मीन्स आप फिफ्टी परसेंट स्कोर कर चुके हो। और du के अंदर फिफ्टी परसेंट ही मार्क्स मेनली मायने रखता है कि फिफ्टी परसेंट आ जाए तो मजा आ जाएगा। तो आप कितना स्कोर कर चुके हो? Fifty percent. टाइम कितने लगाए? पांच और दो सात दिन, सात दिन में फिफ्टी परसेंट। मैंने दस दिन के हिसाब से सारा प्लानिंग लेके चल रहा हूं। तो जो बच्चा बार बार पूछते हैं ना, कई बार काफी सारे बच्चे एप्लीकेशन में सर अगला चैप्टर कौन सा करें अगला, तो यही फॉर्मेट फॉलो करना है आपने। चलिए सर अब इसके बाद, इसके बाद क्या करना है सर? इसके बाद अब आपको हाथ लगाना है capital budgeting. Sir capital budgeting में लास्ट में इसलिए लिया, ये टाइम टेकिंग है कैपिटल बजटिंग, लेकिन इतने भी लास्ट में नहीं ले जाना कि इंपॉर्टेंट नहीं है। टाइम टेकिंग है लेकिन इंपॉर्टेंट है। सवाल में एग्जाम में कितने नंबर का आएगा सर? एग्जाम में सर पंद्रह नंबर का फिक्स क्वेश्चन आना ही आना है, कोई नहीं रोक सकता। प्रैक्टिकल नहीं, इसका प्रैक्टिकल क्वेश्चन एग्जामिनर के पास ऑप्शन नहीं है, वो प्रैक्टिकल इससे पूछेगा, चाहे जिसका रेगुलर कॉलेज में कोई प्रोजेक्ट हो, इंटरनल इंटरनल कुछ भी हो। सर एग्जामिनर का फेवरेट चैप्टर रहता है एक ये और एक कॉस्ट ऑफ कैपिटल और एक डिविडेंड पॉलिसी, इसमें से तो देंगे सवाल, उनका फिक्स रहता है। सर इसमें कितना टाइम लगेगा? हालांकि इस चैप्टर को मैंने कराया था थोड़ा लंबा टाइम लेके, एक महीना भी चले गया। लेकिन अब आपके सामने दो ऑप्शन मैं दे रहा हूं। मैं इस चैप्टर को रिवीजन में, जैसे टाइम वैल्यू ऑफ मनी खत्म होगा, पहला चैप्टर रिवीजन में मैं यही उठाने वाला हूं। तो जो पहला चैप्टर मैं ये उठाऊंगा, मात्र दो से तीन दिन में अच्छे से कवर अप हो जाएगा ये चैप्टर। मैंने क्या करा था, पहले एनपीवी निकालना सिखाया, लेकिन फिर मैंने सिखाया टेक्निक। जब मैं रिवीजन में लूंगा और जब पूरा कॉन्सेप्ट, रिवीजन का मतलब इस चैप्टर का रिवीजन नहीं रहेगा, पूरा ही रहेगा। पहले मैं करवा दूंगा टेक्निक और फिर एनपीवी वाले पार्ट को ले जाऊंगा। इस चैप्टर में बच्चों को इसलिए थोड़ा सा मजा नहीं आ रहा, मैं जो बताऊं, पहले बोरिंग वाला पार्ट हमने कर लिया, फिर इंटरेस्टिंग पे पहुंचे, तो इंटरेस्टिंग ऑटोमेटिक बोरिंग बन गया। अब मैं करवाऊंगा पहले टेक्निक, जिसमें आईआरआर, पेबैक पीरियड या ए, उसके अंदर तो सिंपल सा भैया टेबल बनाओ और आंसर आ जाता है। उसमें ये नहीं है कि ये मशीन रिप्लेस हो रहा है। तो मैं इसे तीन दिन में, देखो जिन बच्चों को, अब ऐसा कोई बच्चा ना सोचे कि जो पहले पढ़ा है क्या हमने गलत पढ़ा है, नहीं, वो ही पढ़ाना मुझे वही है, लेकिन मैं सोचूं, कोशिश करूंगा कुछ इजीएस्ट वे में बताने का जो कि तीन दिन में हो जाए। जिसने पहले कर रखा है, जिसको अच्छे से समझ में आ गया है, मुझे पता है इसमें चार पांच क्वेश्चन जो भी पेंडिंग थे वो पेंडिंग है, वो भी ले लेंगे। तो जिसने पहले कर लिया है तो ठीक है, जिसने नहीं करा, पहले समझ में नहीं आया, तो वो बच्चे इस चैप्टर को थोड़ा सा टेंशन ना ले ज्यादा। जब मैं रिवीजन करवाऊंगा तो पूरे चार्ट में फॉर्मूला वगैरह करा के हर एक टॉपिक का एक एक क्वेश्चन करा दूंगा, फिर आप खुद सेल्फ प्रैक्टिस कर सकते हो। तो मैं इसके लिए दूंगा तीन दिन, जो कि ओवरऑल हो जाता है हमारा दस दिन। और हम चैप्टर को काउंट करें तो सर पंद्रह, पंद्रह तीस, दस चालीस, चालीस और पंद्रह कितने हो गए हमारे, पचपन नंबर। नंबर गलत तो नहीं गिन लिया? ये हो गए पंद्रह, पंद्रह तीस, पैंतालीस और दस, हाँ पचपन। पेपर आएगा पिछहत्तर का। अब रह गए कौन से कितने, बीस। बीस में अब आ जाते हैं हम एक रिसीवेबल मैनेजमेंट, एक कैश बजट, ईबीआईटी, ईओक्यू, जितना भी ये वाला जो सेक्शन है थोड़ा थियोरिटिकल में एग्जामिनर का ज्यादा रहता है सर। इसमें जो है ना एग्जामिनर ज्यादा से ज्यादा फोकस करता है, इसमें से थ्योरी पूछ लो, क्या पूछना है इसमें से, सब एक ही जैसा है। इन सभी चैप्टर को मिला दो तो सर ये पांच नंबर का, इन सभी चैप्टर को मिला दो। अब ऐसा मत समझना, देखो मैं क्लियरिटी कर रहा हूं, ऐसा मत समझना रिसीवेबल मैनेजर पांच का आएगा छोड़ दो, नहीं। अगर कैश, अगर वर्किंग कैपिटल नहीं आया दस का तो रिसीवेबल मैनेजमेंट दस का होगा।
हाँ ऑप्शन में, हर किसी का ऑप्शन में तो मिलेगा। अगर आपका यहाँ पे वैल्यू ऑफ फर्म नहीं आया तो ईबीआईटी आ सकता है। मैं मान के चल रहा हूं ये लास्ट के चैप्टर जरूर है, एग्जाम में पूछे जाते हैं। मैं कह रहा हूं कि इसमें से थ्योरी वगैरह अगर उन्होंने बनाया पांच का, अब रह गया हमारा सर पंद्रह नंबर। अब लास्ट में उठाएंगे चैप्टर नंबर वन, जिसमें से दस नंबर का एक थ्योरी और पांच नंबर का एक time value of. Sir theory क्या आएगा पहले चैप्टर में से, पहले से डिसाइडेड है। financial management के ऑब्जेक्टिव आ जाएंगे, लिमिटेशन आ जाएंगे, स्कोप आ जाएंगे, या सीएफओ आ जाता है इसके अंदर से, उसको एक्सप्लेन, तीन चार थ्योरी हैं जो कि दस का आएगा। तो सर याद करने वाली चीज जो है लास्ट में वो तो एग्जाम से पहले करोगे आप, और जो याद नहीं करने वाला उसे तो अभी से लेके चलोगे। तो इस तरीके से देखा जाए सर इस चैप्टर में कितने टाइम लगाने चाहिए। देखो रिसीवेबल मैनेजमेंट एक दिन, कैश बजट एक दिन, ईबीआईटी एक दिन, ईओक्यू एक दिन, चार चैप्टर है सर, ये चार दिन में खत्म हो जाते हैं। लेकिन जिन्होंने कर रखा है वो एक दिन में इस यूनिट को, यूनिट नहीं है ये, ये दो यूनिट है, निपटा सकते हैं। यानी सर बेसिकली एक तो चैप्टर नंबर फर्स्ट में से थ्योरी आ रहा है और एक पांचवें यूनिट में से थ्योरी निकालेंगे। तो चैप्टर नंबर एक दस नंबर का और पांचवें में से एक थ्योरी निकालेंगे वो जो कि बनता है पंद्रह नंबर का, तो पंद्रह दस पच्चीस से तीस नंबर का आपको थ्योरी देखने को मिलेगा एग्जाम में। और वो थ्योरी ऐसा हो सकता है पार्ट ए दस नंबर का, पार्ट बी पांच का, या पार्ट ए दस का, पार्ट बी तीन का, यानी वो चाहेंगे कि आप थ्योरी भी अटेम्प्ट करो। तो ये ओवरऑल हमारा क्या है financial management जो पढ़ना है, जो भी बच्चा जैसे भी देखे जब भी देखे इस क्लास को, तो इसी सीक्वेंस में फॉलो करिए। सर मैं रिवीजन में क्या क्या करवाऊंगा जो हमारे पास पंद्रह दिन है, दस से पंद्रह दिन मैं क्या करवाने वाला हूं। बच्चे पूछ रहे हैं लास्ट वन क्या लिखा है, लास्ट वन लिखा है chapter one, chapter one theory का है सर, ये चैप्टर वन थ्योरी का है, उसमें से टाइम वैल्यू ऑफ मनी भी है। अब देखिए सिंपल सी बात है सर, मैं रिवीजन में क्या कराऊंगा, मेरा टारगेट सबसे पहले कैपिटल बजटिंग कराना, कैपिटल बजटिंग के बाद मैं एक दिन में इस चैप्टर को खत्म, फिर उसके बाद कॉस्ट ऑफ कैपिटल कराना। डिविडेंड पॉलिसी मुझे लगता है मैं रिवीजन कराऊंगा ना तो टाइम बेकार है, क्योंकि उसमें क्या है आपका गॉर्डन, वॉल्टर और एमएम, और आप कुछ एक सवाल करते हो और मैंने सारे सवाल इतने करवा दिए जो जल्दी हो जाता है, उसमें समझाने में ज्यादा नहीं। तो एक तो लीवरेज, एक कॉस्ट ऑफ कैपिटल, और इसके बाद आ जाता है हमारा एक वैल्यू ऑफ फर्म, ये तीन चैप्टर और एक working capital. Sir working capital कह रहा हूं, sorry capital budgeting. Sir working capital करवाने में कोई वर्थ नहीं है, बिल्कुल सिंपल सा साधारण सा चैप्टर है, current assets minus current liability, ध्यान देना एक क्लास में ही आपको समझ में आता है, और आपका ऑपरेटिंग साइकिल भी बड़ा आसान है। कैश मैनेजमेंट लेंदी है इसलिए लास्ट में दिया है, बहुत रेयर एग्जाम में पूछा जाता है।
तो होपफुली आप लोगों को समझ में आएगा। credit policy को ही रिसीवेबल मैनेजमेंट नाम दिया है मैंने। कई बार चैप्टर ना देखो, एक चीज और मैं बता दूं, काफी बच्चे बोलते हैं सर ये चैप्टर नहीं हुआ। मैं जिस चैप्टर के दो दो नाम है मैं बता देता हूं। आपका लीवरेज है, इसको फाइनेंसिंग डिसीजन का चैप्टर भी बोला जाता है। लीवरेज बोल लो या फाइनेंसिंग डिसीजन बोल लो। अगर फाइनेंसिंग डिसीजन बोले तो लीवरेज होगा, कॉस्ट ऑफ कैपिटल होगा, वैल्यू ऑफ फर्म होगा और ईबीआईटी होगा। इन पांच चैप्टर को मिला के बोलते हैं फाइनेंसिंग डिसीजन का चैप्टर है। आप देखोगे किताब में और du के उसमें तो वो है। इसके बाद सर डिविडेंड डिसीजन को डिविडेंड पॉलिसी भी बोल देते हैं, डिविडेंड डिसीजन भी कह देते हैं। वैल्यू ऑफ फर्म जिसे मैं बोलता हूं थ्योरी ऑफ कैपिटल स्ट्रक्चर के नाम से जाना जाता है। कैपिटल बजटिंग को दो नाम से जाना जाता है, कैपिटल बजटिंग एंड टेक्निक्स। तो बच्चे बोलेंगे सर ने तो सिर्फ कैपिटल बजटिंग का नाम लिया, टेक्निक्स तो बोला ही नहीं। तो टेक्निक्स इसी में ही मैं करवाता हूं। रिसीवेबल मैनेजमेंट को रिसीवेबल मैनेजमेंट भी बोला जाता है और साथ के साथ credit policy भी बोला जाता है। कैश बजट अकेला इंडिविजुअल है, ईबीआईटी ईपीएस एनालिसिस भी बोला जाता है, ईबीआईटी एनालिसिस भी बोला जाता है। ईओक्यू को इकोनॉमिक ऑर्डर क्वांटिटी बोला जाता है या इन्वेंट्री मैनेजमेंट भी बोला जाता है इसको। तो सर ये चैप्टर के नाम है, मैंने वीडियो में तो बोल दिया है। टाइम वैल्यू ऑफ मनी का सिर्फ टाइम वैल्यू ऑफ मनी कहते हैं। तो ये जो बाद में देखोगे तो आप देख करके लिख सकते हो उसको जो मैंने बोला है। तो चलिए हम थ्योरी स्टार्ट करते हैं। बाकी चैप्टर पे मैंने कोशिश करा है, आप ऐप पर जाओ, वहां कंटेंट में देखो। क्या कह रहे हो? एक।